जय हिंद गाइस। तो यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं। पहली उन स्टूडेंट्स के लिए है जो यहाँ पे फर्स्ट सेमेस्टर का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, और दूसरी उन स्टूडेंट्स के लिए है जो यहाँ पे 2022 में अपना लखनऊ विश्वविद्यालय में एडमिशन के लिए सोच रहे हैं। तो यहाँ पे हम बता दें कि जो ऑलरेडी जो सत्र है वो पीछे चल रहा है, बट अब लखनऊ विश्वविद्यालय की पूरी तैयारी है कि वो अपना जो शैक्षिक सत्र है उसको नियमित यहाँ पे कर सके और लाइन पर, पटरी पर अपनी ट्रेन ला सके। तो यहाँ पे बता दें कि जो आपकी इसके अनुसार शैक्षिक सत्र जो है वो 2022-2023 में स्नातक व परास्नातक की पहले सेमेस्टर की कक्षाएं जो है 5 अगस्त से शुरू करा, करने का लक्ष्य रखा गया है। तो जो नए मतलब अभी 2022 में जो स्टूडेंट्स यहाँ पे एडमिट किए जाएंगे, जिनका एडमिशन होगा, तो उनका यहाँ पे 5 अगस्त से जो आपकी कक्षाएं हैं वो शुरू करने की यहाँ पे तैयारी है, ठीक है। और यहाँ पे 29 से और 28 अप्रैल, 29 मार्च से 28 अप्रैल के बीच जिन बच्चों का एग्जाम है फर्स्ट सेमेस्टर स्टूडेंट्स का, तो उनका परिणाम बता दिया गया है कि 7 मई तक आपका परिणाम भी घोषित कर दिया जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट आपके लिए अपडेट है। और बताएं तो दूसरे सेमेस्टर की जो परीक्षाएं हैं वो जून से 15 जुलाई के बीच की जाएंगी। तो यहाँ पे ऐसा एक अनुमान, एक एक्सपेक्टेड बताया गया है कि जून से 15 जुलाई के बीच आपकी जो कक्षाएं हैं वो संचालित की जाएंगी, और उसके बाद जो दूसरे सेमेस्टर की परीक्षाएं हैं वो यहाँ पे जून से 15 जुलाई के बीच यहाँ पे कराए जाने की संभावना है। परिणाम जो है वो 31 जुलाई तक घोषित कर दिया जाएगा। तो ये सब एक यहाँ पे एक शेड्यूल टाइप का यहाँ पे बताया गया है, एक एक्सपेक्टेड, एक टेंटेटिव शेड्यूल यहाँ पे लखनऊ विश्वविद्यालय के द्वारा जारी किया गया है और बताया गया है कि परिणाम जो है वो आपका 31 जुलाई तक घोषित कर दिया जाएगा। इसी क्रम में नए सत्र जो आपका 2022 और 23 में स्नातक व परास्नातक कोर्सों में प्रवेश के लिए यहाँ पे 31 जुलाई तक पूरा करके 5 अगस्त से कक्षाएं नियमित कर दी जाएंगी। तो यहाँ पे 31 जुलाई तक हर हाल में यहाँ पे टारगेट है कि यहाँ पे जो 2022 का 2023 का जो एडमिशन होना है वो करा लिया जाए, और फिर यहाँ पे जो आपकी कक्षाएं हैं वो नियमित यहाँ पे 5 अगस्त से संचालित कराई जाने लगे। सो गाइज यही कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट था आप सभी के लिए। I hope so कि आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर इन्फॉर्मेटिव लगा है तो आप इसको लाइक ज़रूर कर दीजिए, और इन्फॉर्मेटिव नहीं लगा है तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप यहाँ पे कौन से स्टूडेंट्स हैं, फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं या फिर इस बार जो एडमिशन लेने वाले हैं वो स्टूडेंट हैं। तो और अगर इसको शेयर ज़रूर कर देंगे तो यहाँ पे उन सभी स्टूडेंट्स को भी पता चल जाएगा, तो शेयर ज़रूर करिएगा। बाकी आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए अपडेट, किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, अपने घर वालों का ख्याल रखिए। जिनका बोर्ड एग्जाम है वो बोर्ड एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर करिए, और जिनका यहाँ पे फर्स्ट सेमेस्टर एग्जाम है वो फर्स्ट सेमेस्टर एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर करिए। All the very best, don't worry, paper अच्छा जाएगा, बाकी अपनी तैयारी करिए, सब कुछ अच्छा होगा। जय हिंद, जय भारत।